नमस्कार, टुड़े हे माशल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ भावनर रेनाट और चली देखते हैं श्राम की बड़ी खबरों को फटा फटा परशद को कारे योजना तयार करने के निरदेश थिये, उन्होंने ये निरदेश पी दिये की मेली के दुरान किसी भी स्टॉल पर प्रतिबंदीत सिंगल यूज प्लास्टिक प्रदावर्टों की बिक्री पर प्रभावे निग्रानी के प्रदूर्शन नियंतरन बोर्ड के स प्रशान अधिकारी नगर परशद और चमबा उप मंडली परशासन के अधिकारी कारे वाही सुनुष्चित बनाएंगे 500 क्रोट से सवरेंगे हिमाचुल के बिटिश कालीन रूट दोरेंगे गॉल्फ कोट हिमाचु पदेश में बिटिश काल में बने रूट सवरेंगे इसकलिए वन विभाग के कैमपा प्रजेक्ट के जरी पांसु कुरूर रुपए खर्च के जाएंगे इन रूटों को प्रेटन की दिश्टी से विक्सित किया जाएगा इन रूटों को ब्राइडल पात बनाकर प्रच को और आम लोगों की सुवधा के लिए लेक्टिकल वहन चलाए जाएंगे इसके लिए वन विभाग कुलू ने दो वहनों को खरीदने का उड़र भी दे दिया है जो जल्दी दिली से कुलू पहुंचेंगे सुबे में ब्रिटिश कॉल में कितने रूट है इसकी सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी गई है कुलू में करीब 155 बिटिश कारीन रूट है और इसकी फाइल शमला भेज दी गई है जन्ता को जटका राज्यस्व इंतकाल की दरों में 25-25 फेजी तक बढ़ोतरी अदे सूचना चारी हिमाच्यो पदेश राज्यस्व इंतकाल की दरों को संचोधित कर इसमें 25-25 फेजी तक ये बढ़ोतरी कराम जिंदा को महगाई का जटका दे दिया है राज्यस्व इंतकाल की पुरानी दरों को संचोधित करने की मांग परदेश सरकाने माली अब ये तक विभन शेड़ों के इंतकाल के दाम महज एक रुपए से लिकर दो रुपए प्रती खाता था लेकिन अब सरकार के दी सूचना के लिए सार विभन शेड़ों के इंतकाल की नियूंतमपी से बच्चार से लिकर 500 रुपए तक निर्धारित कर दी गई है पालमपूर में होगा दो दिवस्य हिमाशल ड्रॉन कॉनक्लेव रोजगार पर भी होगी बाच्ची डिजिटल तकनीक एवं गवर्निस विभाग द्वारा चौधी सरवनकुमार हिमाचों पदेश क्रिशी विश्विदाले पालमपूर में चार तथा पांच जुलाई को हिमाशल ड्रॉन कॉनक्लेव आईजित किया जाएगा इस से कॉनक्लेव में विपार जगत के परमुक विशेश रगे शिक्षवेदर तताहित धारक शामिन होगे जो ड्रॉन के ख्ष्वेत में सहियोग और ग्यान के अरदान प्रदान को बढ अगर करेगा नीट जेई की परिक्ष्वा पास करने वाले सरकारी स्कूलों के 215 विद्यार्थी होंगे सम्मानित हिमाशल के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले 25 विद्यार्थी ने नीट जेई की परिक्ष्वा पास की है मोगे मंतरी सुक्विंदर सिंग सुक को इस महीनी के अंतम सब तहा में विद्याथियों को समानित करेंगे अने विद्याथियों को प्रवसाहिद करने के लिए उच्छे शिक्षा निदेश वाले समान समहरों का आयोजन करेगा अवन्ती फैलो संसर से निशुल कोचिंग रेने वाले 180 विद्याथियों का नीट जयी में चेन हुआ है नीट वजयी के परिक्षा पास करने वाले सरकाई स्कूलों के विद्याथियों की तलाश अभी वी जारी है कई जिलों से निदेशवाली के पास इसका अभी ज्यारा नहीं आया है परिक्षा पास करने वाले विद्याथियों के संक्या 250 तक पहुँशने के आसार है सुख सरकाने लाकों को दी राहत प्रदेश में अब घर बैठे बनेगा लर्निंग लाइसेंस प्रदेश भर में अब लर्निंग लाइसेंस घर बैठे बनाए जा सकेंगे राजे सरकाने इसके लिए ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने का फैसला किया है सरकाने एक शेत्रे परिवन कारियालियों और शेत्रे लाइसेंसिंग प्राधी कारियों की कारियलों को सुविधा संपन बनाने की पहल की है। इसके अंत्रगात लोगों को अपने घरों से ही आसानी से बिना कीचे परेशानी के अपना लर्नर ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने के सुवधा प्रदान की जाएगी। मुखे मतरी सुखविंदे सिंग सुखो ने बताया कि व्यक्ति अब अधार अधारीत प्रमाणी केरन का लाव उठाते हुए पुरी तरह से ऐनलाइन प्रक्रिया के मादम से किसी भी स्तान से अपना लर्नर लाइसेंस प्राप्त कर सकती हैं। इस प्रनाले से अधार अधारित लर्निंग लाइसेंस आविदन प्रक्रिया सू विवसेत हुई है और बहुत इक सत्यापन जांच और नुबोधन के अबजक्तान नहीं रहेगी। IIT मंडी के प्रशिक्षू इंजिनियर्स का खमाल कम कीमत का बनाया बेबी इंक्यूबेटर हिमाचु पदेश के IIT मंडी के प्रशिक्षू इंजिनियर्स ने कम कीमत पर नेयॉन टॉल इंक्यूबेटर तयार किया है ये नियोन टॉल इंकुबेटर नौ मास से पहले ही जर्म लेने वाले बच्चों को मा की कोक जैसा वातवरन देगा और जालेव अभिमारों से बचाने के लिए तयार किया यह नवजार बच्चों के लिए जरूरी तापमान को 35-38 डिग्री सेलसिस तक पनाया रखने में ये सक एक मास से कम उम्र के बच्चों को थर्मल शॉक से बचाने के लिए पूरी तरहां से 37.6 डिग्री सेलसिस तापान के अवशकता रहती है एक हफ्ते में बारिश उसे हेमाचल को 242.40 करोड रुपए की चपते जाने किस विभाग को कितना नुकसान हिमार्चल प्रदेश में बारिश से भारी नुकसान हो रहा है 24 जून को प्रदेश में मौनसुन ने दस्तक दी तब से लेकर अब तक हिमार्चल को 242.40 क्रोल रुपए का नुकसान हुआ है जर्शक्ती विभाग को सबसे ज़्यादा 119.97 क्रोल रुपए जबकि लोक निर्मान विभाग को 113.19 और बागवान विभाग को आप तक 26.92 क्रोल रुपए का नुकसान हुआ है विभाग क्यों से नुकसान की रिपोर्ट प्रदेश सरकार को फेज़ दी गई है जो शक्ती विभाग के पेजल स्रोतों में गाद आने से पाने के स्की में ठाप है गगल हवाई अडिके विस्तारी करण के लिए प्रशासने तेज की तैयारियां गगल हवाई अडिके विस्तारी करण को लेका डीसी के रेले धरमचाला में जिलादीश कांगड़ा डॉक्र निपल जिंदल के देक्षिता में बैटका एवजन क्यागा उपायुक्त ने बताया कि कांगड़ा एरपोर्ट के विस्तारी करण से संब्धित आगामी कारेवाह हो सकती है उसको लेका संब्धित विभागों से बैटक में चाचा की चाएगी